कैसे हैं आप सब लोग? आशा करते हैं सब मस्त होंगे। दोस्त, आज के इस वीडियो में बात करेंगे hair के बारे में कि भैया जो ये hair है हमारा, ये आखिरकार उम्र से पहले सफ़ेद क्यों हो जा रहा है आजकल। ये बहुत बड़ी समस्या है युवा की। और जब यार बाल सफ़ेद हो जाते हैं भैया तो इंसल्ट फील होता है, ठीक है, मतलब दिमाग वहीं रखा रहता है कि भैया हमारे बाल सफ़ेद हैं, तो बहुत लोग कैप लगाते हैं, कुछ कोई जुगाड़ करता है, कोई कोई जुगाड़ करता है, कोई भैया कलर लगाता है, ठीक। तो चलिए इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं भैया ये जो हमारा hair है ये इसमें ब्लैक कलर कैसे आ जाता है, ठीक। ब्लैक ही क्यों होता है hair, जो बाल होता है ये ब्लैक ही क्यों होता है, किसकी वजह से ये ब्लैक होता है? तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि हमारे शरीर में मेलानिन होता है। जो मेलानिन होता है यही क्या करता है कि हमारी स्किन का कलर और हमारे hair का कलर डिसाइड करता है कि कैसा होगा, ठीक है। मेलानिन के कारण हमारे स्किन का कलर दोस्तों और hair का कलर डिसाइड होता है। hair ब्लैक होते हैं मेलानिन के कारण, ठीक है, और स्किन का कलर भी डिसाइड होता है। दोस्तों ये जो मेलानिन है ये मेलानोसाइट्स द्वारा बनता है, ठीक है दोस्तों। निर्माण करती हैं मेलानोसाइट्स, जो कि दोस्तों ये ऊपरी सतह पर होती हैं, स्किन की ऊपरी सतह पर होती हैं, और इन्हें दोस्तों बालों के रोम भी इन्हें कहा जाता है, ठीक। इतनी बात हो गई भैया, इतनी बात हो गई। अब हमें ये बताओ कि भैया उम्र से पहले बाल सफ़ेद हो जा रहे हैं तो इसका क्या कारण है? तो इसके दोस्तों बहुत सारे सारे कारण हैं। साइंस ऐसा मानती है कि उम्र बढ़ने के साथ साथ में हमारे शरीर में मेलानिन का जो निर्माण है वो कम हो जाता है, इसलिए जो हमारे बाल हैं, दाढ़ी मूछें भैया वो सफ़ेद होने लगती हैं। लेकिन ससुरा ये नहीं समझ में आता है कि ये जो hair उम्र से पहले कैसे सफ़ेद हो जा रहे हैं। मान लो उम्र के साथ साथ, एज बढ़ने के साथ साथ में अगर सफ़ेद होते हैं तब तो ठीक है भैया, लेकिन अगर एज से पहले सफ़ेद हो रहे हैं तो इसका कारण क्या है? तो सबसे पहले आप कारण को जान लीजिए भैया, प्रॉब्लम अपने आप सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। तो एक कारण मैंने आपको बता दिया। दूसरा कारण सबसे बड़ा दोस्तों ये है कि भैया अनुवांशिक लक्षण, अनुवांशिक कारण भी हो सकता है। मान लीजिए कि आपके माता पिता में, आपके माता पिता के जो hair बाल हैं वो White हैं, तो सीधी सी बात है, हो सकता है कि आपके भी hair जो हैं वो बाल हैं वो White ही हो, या फिर अगर आपके माता पिता के दूसरे कलर के hair हैं तो आपके भी हो सकते हैं। तो घबराने की कोई बात नहीं है भैया, डाई लगा लो, ठीक है, कैप लगा लो, या फिर जैसे हो चंगे बन के रहो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। लेकिन इधर उधर ज़्यादा उपाय के चक्कर में मत पड़ो, क्योंकि सब सिर्फ पैसा ऐंठने के फिराक में रहते हैं बस। दूसरी जो दिक्कत रहती है दोस्तों, हाइपोथायरॉयडिज्म, मतलब अगर थायराइड ग्लैंड से रिलेटेड आपको कोई दिक्कत रहती है तो भैया उसका इलाज करा लो, बालों की समस्या अपने आप सॉल्व हो जाएगी। अगली जो चीज़ है वो दोस्तों है प्रोटीन की कमी। प्रोटीन की कमी नहीं होनी चाहिए शरीर में हमारे। आप प्रोटीन से भरपूर चीज़ें अच्छे से खाइए, ये तभी आपको पता चलेगा जब आप जांच कराएंगे दोस्तों, तभी आपको पता चलेगा, ठीक है। तो आपको जांच कराने की ज़रूरत पड़ेगी अगर आपके जो hair हैं वो White हैं। अगली जो है दोस्तों वो है मिनरल्स की कमी, खासकर आयरन और कॉपर। अगर दोस्तों आपके शरीर में आयरन और कॉपर की कमी रहती है या फिर कमी हो गई तो शायद आपके बाल जो हैं वो सफ़ेद होने लगे, तो इसकी भी आपको जांच करा लेनी चाहिए, ठीक है दोस्तों। अगला जो है विटामिन की कमी, खासकर विटामिन 12 की कमी के कारण भी बाल जो हैं वो भैया सफ़ेद हो जाते हैं, तो इसको ध्यान रखो यार, खान पियन पे अपना बहुत ज़्यादा ध्यान दो। उसके बाद में एक बीमारी होती है दोस्तों विटिलिगो। विटिलिगो में भी जो hair हैं, बाल हैं, वो सफ़ेद हो जाते हैं, ठीक है। और भी कुछ कंडीशन होती हैं, जैसे कि भैया आजकल की जो दवाइयाँ आ रही हैं, बहुत ज़्यादा जो प्रोडक्ट ठूसा करते हैं, दवाइयाँ बेवजह खाया करते हैं, उनके भी hair सफ़ेद हो जाएंगे और पता भी नहीं चलेगा कि कब सफ़ेद हो गए, इसलिए हमेशा डॉक्टर की सलाह से ही किसी भी दवाई का इस्तेमाल करें, ठीक है। अगली जो दिक्कत है वो सबसे बड़ी आजकल की दिक्कत है दोस्तों, तनाव, टेंशन लेना। भैया गर्लफ्रेंड है तो टेंशन तो लोगे ही, ठीक है। तो यार ऐसी टेंशन ना लो कि सेहत पे आपकी प्रभाव पड़ने लगे, और गर्लफ्रेंड को रखो साइड में यार, अपनी लाइफ एंजॉय करो, उसके बाद गर्लफ्रेंड, ठीक है। और कुछ दोस्तों दवाइयों के कारण, जैसा कि हमने बताया, दवाइयों का अगर हम नाम बताएं तो जो मलेरिया में इस्तेमाल होती हैं दवाइयाँ, ठीक है, और तनाव तो हमने बता ही दिया। तो ये जानकारी दोस्तों हो गई hair के बारे में। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो हमें कमेंट में बताएं कि इसके कुछ इलाज के बारे में भी वीडियो बनाएं, तो हम वीडियो बना देंगे। बाकी ऐसे ही देखते रहिए simple pharmacy study को, सपोर्ट करो यार और देखते रहो। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक एंजॉय करो, मस्त रहो, बेस्ट रहो। Take care, bye.